Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं सेवन्थ क्लास में ही थर्ड चैप्टर के क्वेश्चन आंसर, जिसमें कृषि एवं सिंचाई का चैप्टर हम लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ लिया था। तो आप लोगों ने यदि नहीं पढ़ा है तो प्लेलिस्ट में वीडियोस डाले जा चुके हैं, वहां आप देखिएगा। चाहे आप 1st grade की तैयारी कर रहे हो, 2nd grade की कर रहे हो, तो वहां आपके ये क्वेश्चन आंसर जो है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाले हैं। आगामी जो आपका वीडियो का एग्जाम होगा उसमें भी यहाँ से क्वेश्चन आपके आ सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। तो देखिए, कृषि एवं सिंचाई में हमने फसलों के बारे में पढ़ा था। तो फसलें जो होती हैं वो दो टाइप की होती हैं। एक होती हैं खाद्यान्न फसलें, जिनको हम भोजन के लिए उपयोग में लेते हैं, ठीक है। दूसरी होती है व्यापारिक फसलें, जिनका उत्पादन जो है वो हम केवल व्यवसाय के लिए करते हैं। तो इन्हीं के बारे में हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो यहाँ हम हर क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करेंगे, जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे इस चैप्टर में सभी यहाँ पर मैंने ले लिए हैं। तो क्वेश्चन वन देखिए, खाद्यान्न फसल है। खाद्यान्न फसल किसे कहते हैं? तो वे फसलें जो कि भोजन के लिए उपयोग में ली जाती हैं, ऐसी फसलों को हम खाद्यान्न फसलें कहते हैं, यानी खाई जाने वाली वो फसलें, जैसे गेहूं है, जौ है, ज्वार है, मक्का है, चावल है, दालें हैं, जो कि हम अपने जीवन में उपयोग में लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, व्यापारिक फसल है। व्यापारिक फसल किसे कहते हैं? तो मैंने आपको बताया कि जिन फसलों का उत्पादन केवल व्यवसाय के लिए किया जाए, केवल व्यवसाय के लिए, तो वो कहलाती हैं व्यापारिक फसलें, जैसे कि गन्ना है, कपास है, तंबाकू है और तिलहन है। क्योंकि हम इनका डेली में यूज नहीं लेते हैं, इनका उपयोग जो है वो हम केवल व्यवसाय के लिए ही करते हैं। इनका उत्पादन किसके लिए करते हैं? व्यवसाय के लिए। राजस्थान में मक्का कहाँ का मुख्य भोजन है? राजस्थान में मक्का कहाँ का मुख्य भोजन है? तो यह मेवाड़ का मुख्य भोजन है। राजस्थान में प्रमुख मक्का उत्पादक क्षेत्र हैं। राजस्थान में प्रमुख मक्का उत्पादक क्षेत्र हैं, तो यह मेवाड़ का मुख्य भोजन है और यह उत्पादित होता है भीलवाड़ा, उदयपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़ और राजसमंद में। याद रखिएगा, भीलवाड़ा, उदयपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़ और राजसमंद में।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव है, किस फसल के उत्पादन में राजस्थान प्रथम स्थान पर आता है? तो वो कौन सी फसल है जिसमें राजस्थान नंबर वन पर है? तो वह है बाजरा, जिसमें नंबर वन पर है, इसबगोल, सरसों, ग्वार, मोठ और जीरा। तो इनमें राजस्थान जो है उत्पादन करने में सबसे नंबर वन स्थान पर आता है, जिसमें कई बार एग्जाम में सरसों के बारे में पूछा भी गया है। राजस्थान में सर्वाधिक सिंचाई किससे होती है? सबसे ज्यादा सिंचाई किससे होती है? तो यह कुएं और नलकूपों के द्वारा होती है। राजस्थान में सर्वाधिक सिंचाई जो है वह किससे होती है? कुओं से होती है और नलकूपों से होती है। तो सिंचाई के जो साधन होते हैं, नलकूप होते हैं, कुआं होता है, तालाब होता है और नहरें होती हैं, जिसमें राजस्थान में कुएं और नलकूपों से सबसे ज्यादा सिंचाई की जाती है। वाटरमैन के नाम से कौन प्रसिद्ध है? वाटरमैन के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो नाम जो है वो ध्यान से याद रखना है, राजेंद्र सिंह, जो कि वाटरमैन के नाम से प्रसिद्ध हैं। तो जो राजेंद्र सिंह थे, इन्होंने जल संरक्षण के क्षेत्र में कार्य किया और यहाँ तक कि इन्होंने अपनी नौकरी भी छोड़ दी थी, घर का सामान तक बेच दिया था, ताकि राज्य को जल संकट से उबार सके। तो इसी वजह से इन्हें रमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर एट है, राजस्थान राज्य के किस जिले में एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा कृषि फॉर्म स्थित है? राजस्थान राज्य के किस जिले में एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा कृषि फॉर्म स्थित है? तो इसका जो सही आंसर है वो है श्री गंगानगर जिले के सूरतगढ़ में। यहाँ पर एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा कृषि फॉर्म स्थित है। क्वेश्चन नाइन है, राजस्थान में किस नहर से श्री गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर, जैसलमेर जिलों में नहरी सिंचाई की जाती है? तो किस नहर से की जाती है यहाँ पर? तो देखिए ये कौन सा भाग है? ये राजस्थान का पश्चिमी भाग है जो कि शुष्क रह जाता है। तो यहाँ पर इंदिरा गांधी नहर के द्वारा जो है नहरी सिंचाई यहाँ पर होती है। तो इस चैप्टर में केवल नौ ही क्वेश्चन निकल कर आए हैं और ये नौ के नौ जो है इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो इनको बहुत अच्छे से आप लोग याद रखिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट चैप्टर के क्वेश्चन आंसर करेंगे। Thank you.